नमस्ते दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर मैं हूँ Glamorous World और आज हम बात करेंगे बॉलिवूड की एक ऐसी अदाकारा की जिसने अपनी जादुगरी के दम पर अपनी जगे बनाई हैं हाँ हम बात कर रहे हैं अनुश्का शर्मा की अनुश्का शर्मा एक बार का जिक्रतों बॉलिवूड की चर्चाओं में जरूर होता है वे एक ऐसी प्रतिबाशालियादाकारा हैं जिन्होंने अपने करियर के दोरान बहुत सारी मुश्किलों का सामना किया है चलिए हम उनकी कहानी बिलकुल शुरू से बढ़ोरते हैं दोस्तों अनुश्का शर्मा का जन्म एक मही 1988 को हुआ था उनका जन्मस्थान एक ब्राम्हन परिवार में रह चुके उत्तर प्रदेश के गोविन नगर में हुआ था अपनी पढ़ाई के दोरान वे मॉडलिंग करने लगी और इससे पहले कि उन्होंने अपना बॉलिवू देब्यू किया वे इंटरनेट एड्स और टेडिविजन कॉमर्शियल में काम कर चुकी थी। और जब हैरी मेट से जल, जीरो, एदिल है मुश्किल, सुई धागा और ऐसे नजाने कितने फिल्मों में उन्होंने अपनी कला कितम पर एक मुकाम हासिल किया है। अपनी आक्टिंग करियर के अलावा अनुश्का शर्मा ने कई ऐसे आदाश्पून काम किये हैं और वो बहुत सारे सामाजिक मुद्दों पर अपनी आवाज बुलन करती हैं। उन्होंने एक्स्क्लूजिव कैमपेंज और सामाजिक संदेशों के मादम से महिलाओं के अदिकारों का प्रचार पसार किया है। क्या आप जानते हैं कि अनुश्का शर्मा अपने सपने को पूरा करने के लिए अपने खुद प्रड़क्शं कमपनी क्लीनस लेट फिल्म के स्थापना कर चुकी हैं। अनुश्का शर्मा ने अपनी आदाकारी के साथ ही प्रोडक्शन में भी एक महानता मुत्पादन प्रदर्शित किया गए। उनकी फिल्म पारी को क्रिटिक्स और दर्शकूने सराहा है। इसके अलावा अनुश्का शर्मा एक दिल सपेशी वेक्ति भी है। नोंने विभिन सामाजी कारिक्रमों में और योजनाओं का समर्थन किया है और आपसर पर अपने समय और संसादनों का उप्योग करके लोगों की मदद की है। अनुश्का शर्मा ने फेमस क्रिकेटर विराट कोली से 11 इसमबर 2017 में शादी की और दोनों एक खुबसूरत बच्ची के पेरेंट्स भी बन चुके हैं। दोस्तों तो ये थी अनुश्का शर्मा जिनोंने बॉलिवुड में अपनी एक अलग पहचान बनाई है। इस पूरी जन्य में उन्होंने मेहनत, प्रतिबा और ध्रामर्थ दिखाई है। हमें उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद, अलविदा दोस्तों।